Hey all, Happy New Year! Finally हम 2023 में आ गए हैं और अब हम उमीद करते हैं कि आने वाले साल में सब शुब होगा मैं आज की क्लास को छोटा रखना चाहती थी इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आप सभी को style line के बारे में बताया जाए तो आएए इसके बारे में थोड़ा detail में जानते हैं स्टायल लाइन हमारे garment में colored thick outline क्रियेट करती है जिससे आप अपने garment की shape को visible कर सकते हैं और अपने project में और presentation के दौरान इसका अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपने काम को easy करने के लिए आप इसमें से अपने irrelevant patterns पहले remove कर सकते हैं और साथ ही जो pattern separated हैं उन्हें merge कर सकते हैं जिससे बेकार की कोई भी outlines create ना हो ये सब changes करने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से हम style line अपने project में add कर सकते हैं आपकी 3D window के side options में एक garment का particular section available है जहां से आप style line वाला option activate कर सकते हैं इस option को select करते ही आपके project में thick lines visible हो जाएंगी और साथ ही एक छोटा सा dialogue box आपको मिल जाता है जिससे आप changes कर सकते हैं अपनी style lines में पहले option के up-down वाले option को use करके आप अपनी outline की thickness increase या decrease कर सकते हैं जितनी ज्यादा thick lines होंगी उतना ही यह animated look आपको देगा इसके just नीचे है colors तो आप यहां black की जगह कोई और color भी अपने garment में add कर सकते हैं आप चाहे तो similar color में dark shades add कर सकते हैं जिससे वो उसकी highlight बने next option है हमारा show silhouette तो जितनी भी आपकी garment में false होंगे वो इस option को tick करने के बाद visible हो जाएंगे तो आप ऐसा चाहते हैं तो इस option को tick रखिए नहीं तो आप यह tick हटा भी सकते हैं और अब हमारा last option है internal lines related तो फिलाल तो हमारे garment में कोई भी internal line नहीं है तो हम अपनी 2D window में चलते हैं और कुछ internal lines create कर लेते हैं internal lines create होते ही वो भी style line में convert हो गई हैं और हमें दिखाई दे रही हैं तो इस तरीके से अब आप इस internal line को दिखाना चाहते हैं तो इसको tick कर लीजिए नहीं तो इसको untick भी छोड़ सकते हैं तो ये थी कुछ basic चीट जिससे आप अपने काम को वक्त के हिसाब से impressive बना सकते हैं जैसे एक tag pack के लिए या फिर कभी किसी office presentation में जो आपके काम को सबसे अलग बनाएगा ये class आपको पसंद आई हो तो इसे like करें और अगर आप इस channel पे नए हैं तो हमें subscribe भी करें और bell icon प्रेस करें जिससे आप future में हमारी कोई भी tip, trick और tutorial को miss ना करें जल्द मिलेंगे अगली class में तब तक के लिए देखते रहें और कुछ नया बनाते रहें जल्द में जल्द तक करें